हेलो फ्रेंड्स, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। मैं आज मैगी रेसिपी लेकर आई हूँ, वह है chineese masala maggi। वो तो मैगी बनाना बहुत ही आसान होता है और बहुत ही जल्दी बन जाती है, लेकिन मैं ये अलग तरह से मैगी बनाने जा रही हूँ, तो आप लोग को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए उसके लिए हम यहाँ पे मैगी लिए हैं और मैगी हमने यहाँ पे लिए हैं। अब मैं गैस पे चढ़ा देती हूँ एक बर्तन में पानी। तो पानी हमारी गर्म हो रही है। अब हमारी पानी गर्म हो गई है, इसमें हम मैगी डाल देते हैं। तो देखिए हम इसमें मैगी डाल दिए हैं। अब मैगी डालने के बाद इसमें हम एक चम्मच भर ऑयल डाल देते हैं, जिससे कि हमारी मैगी एक दूसरे से चिपकेगी नहीं। तो देखिए हमने एक चम्मच ऑयल डाल दिया। ऑयल डाल करके इसको मिला लेते हैं। बस इसको हमको हाफ बॉयल करना है, तो बस हम दो मिनट इसको बॉयल कर लिए। अब इस गैस बंद कर देते हैं। अब एक हम ले लेते हैं छन्नी, देखिए जिसमें हम मैगी को डाल करके और इसको छान लेते हैं। तो पानी हमारी सारा गिर जाएगी और मैगी हमारी इसमें ऊपर आ जाएगी। तो मैगी को हमने छान लिया पानी। अब हम गैस पे फ्राई पैन चढ़ाते हैं। फ्राई पैन चढ़ाने के बाद हम इसमें ऑयल डाल दिए हैं। अब हमारी ऑयल गर्म हो रही है। ऑयल हमारी देखिए गर्म हो गई है। अब इसमें हम थोड़ा सा प्याज काट के रखे हैं, वो हम डाल देते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे प्याज डाल दिए हैं। अब हमारी प्याज थोड़ा सा लाल होगी। तो देखिए हम थोड़ा सा प्याज का कलर भून करके और लाल कर लेते हैं। तो प्याज को चला देते हैं, छोड़ेंगे नहीं, और थोड़ा सा हम इसको लाल। तो देखिए हमारी प्याज हो गई। अब इसमें हम शिमला मिर्च डाल देते हैं, जो हमने बारीक काट के रख लिया था। तो हम शिमला मिर्च को डाल करके थोड़ा चला लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे गाजर कस के रखे हैं। तो देखिए हम गाजर इसमें डाल दे रहे हैं और गाजर को भी चला देते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा बीन्स हम काट के रखे थे, तो वो बीन्स को भी हम इसमें डाल दिए हैं। बीन्स और सारे सब्जियाँ को डालकर हम अच्छी तरह से इसमें मिला लेते हैं और थोड़ा सा दो मिनट भून लेते हैं। तो देखिए हमने सब्जियाँ को दो मिनट तक भून लिए हैं। अब इसमें हम टमाटो केचप डाल देते हैं। तो हमने टमाटो केचप दो चम्मच भर इसमें डाल दिए हैं। अब हम चिली सॉस डाल देते हैं। तो चिली सॉस हम इसमें एक चम्मच, अब जितना टेस्ट के अनुसार अपना डालिए। अब हम इसमें थोड़ा सा सोया सॉस डाल देते हैं। सोया सॉस ज़्यादा नहीं डालना है, बस हाफ चम्मच डालना है। तो हमने यहाँ पे सारे सॉस डाल करके और मिक्स कर लेते हैं, अच्छी तरह से मिला लेते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे मिला लिए हैं। अब हम मैगी जो रखे थे, तो हमारी मैगी अच्छी तरह से पानी से छन चुकी है और देखिए एक दूसरे से चिपकी भी नहीं है, ताकि हम इसमें ऑयल डाल दिए थे तो उससे नहीं चिपकती है। तो देखिए अब हम इसमें मैगी को डाल देते हैं। तो मैगी हम इसमें डाल करके और इसको मिक्स कर देते हैं, अच्छी तरह से मिला देते हैं। तो देखिए हमने अच्छी तरह से इसको मिला दिए हैं और मिलाने के बाद इसको बस एक मिनट हम इसको भून लेते हैं अच्छी तरह से मिक्स करके। तो हमने मैगी को अच्छी तरह से भून लिए हैं।
अब हम थोड़ा सा इसमें मैगी मसाला डाल देते हैं। जो हमारे मैगी में से पाउच निकला था, उस पाउच से हम मैगी मसाला इसमें निकाल करके और डाल दिए हैं। अब हम इसको अच्छी तरह से मैगी मसाला को इसमें मिक्स कर लेते हैं। तो आपको देखिए, अगर एक चीज़ ले लीजिए ये फोक, उससे आप इस तरह से मिलाइएगा तो अच्छी तरह से मिल जाएगा, एक दूसरे से चिपकेगा भी नहीं और अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है। तो देखिए दो फोक लेकर के और इस तरह से आप एक दूसरे से मिला लीजिए तो आपकी मैगी बहुत अच्छी तरह से मिल जाती है। तो देखिए हमारी मैगी बनके तैयार हो गई है। तो मैगी हमारी बनके तैयार हो गई। तो आप देखिए किस तरह से मेरा मैगी देखने में अच्छा लग रहा है और खाने में भी तो काफ़ी यम्मी लगेगी। तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE kijiye, LIKE kijiye, कमेंट kijiye। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।